नमस्कार आप देख रहें वीकी नियूज यूपी और कुरोना वारे से जुड़े तार्याक्डों के साथ मैं हूँ योगेश शक्रवाल कुरोनाम हमारी ने पूरे देश की हालत बत से बत्तर कर दी है सबसे बुरा हाल उत्तरपदेश, मद्धपदेश और महाराष्ट का है जहां इसी दिप पूरी तरह से बिगड़ चुकी है स्वाथ से सेवा इप पूरी तरह से चर्मर आ गई है ऐसे में अब केंद सरकार और राजे सरकार इस संक्रमन से बशने के लिए हर दिन नए फैसले ले रही है ऐसा ही एक फैसला मोधी सरकार ने दो दिन पहले लिया था मोधी सरकार ने एठारा साल से उपर के लोगों को वैक्सिन लगाने का फैसला लिया था अब योगी सरकार ने भी मोधी सरकार के साथ कदम से कदम बढ़ाना शुरू कर दिया है योगी सरकार ने उन सभी को फ्री में वैक्सिन लगाने की बात कहिया जो 18 साल की आयू को पार कर चुके है इतना ही नहीं राजधानी लखनों में बेड के किलत को देखते हुए मेदानता, अपोलो और सहारा होस्पिटल को कोविट के इलाज के लिए अब आरक्षित कर दिया गया है मेदानता में 1000 बेड, अपोलो में 300 बेड, सहारा में 200 बेड बढ़ाने की उम्मीद है आपको बता दे कि पिशासर ने करीब 1550 बेड आरक्षित किया है चली आपको बिना देरी किये पिछले 24 घंटे में आए कुरोना वारिस के आकड़े बताते हैं उतरपदेश में कुरोना संक्रमण के पिछले 24 घंटों में आए आकड़ों के मुताविक कि 20 अपरेल 2021 को यानि कल कुल 163 लोगों ने कुरोना वारिस के कारण अपनी जान गवाई पिछले 24 घंटों में कुल 29,754 नए कुरोना वारिस के मामले सामने आए हैं इसी दोरान कुल 14,399 लोग ठीक हो कर घर वापस जा चुके हैं अगर हम अभी तक आए कुल आकड़ों की बात करें तो अभी तक मरने वालों का आकड़ा कुल 10,169 पहुंच गया है मतलब कि 10,169 लोग अपनी जान इस खतरनाक वारिस से एक गवा चुके हैं कुल 9,9,405 लोग इस वारिस से संक्रमित हो चुके हैं लखनाओ में अभी 52,376, बनारस में 15,927, प्रयागराज में 16,389, आगराज में 32,15, कानपुर में 12,832, गाजयाबाद में 3,728 लोगों का इलाज चल रहा है आपको ये भी बता दे कि लावध हाई कोट ने 5 शहरों में 26 अप्रयल तक लोगडों लगाने का आदेश दिया था जिसके खिलाफ योगियाद इतना सरकास सुप्रीम कोट गई थी अब सुप्रीम कोट ने पदेश सरकार के पक्ष में फैसला देते हुए लोगडों हटा दिया है इस ख़बर में इतना ही अगर आपको अपने शहर के कुरोनवारस से जोड़े याक्रों के बारे में जानना है तो हमें अपने सहर का नाम कॉमेंट बॉक्स में बताएं आपसे अपील है कि आप मास्क पहने और जिम्मेदार बने दोगश दूरी में रहें घर में रहें और जरोरी हो तो मास्क पहन कर बाहर निकलें सुरफचित रहें घर पर रहें धन्यवाद